हेलो तो अब्रिवन गुद इवनिंग हेर इस मनिशा तंडन वेल्कम बैक तो आवर ओफिशली यूटूब चैनल गिल्समें टार आंलाइन ए-लर्निंग प्लेड़फोर्म तो गेट अल्रीस नोटिफिकेशन राइट नाव सब्सक्राइब दिस चैनल एंड दो नोट फोर्ग पार्ट्स कंप्लीट कर लेने विद एक्स्पलानेशन फाइवन्डर कोशन अपा कंप्लीट कर ले होएने आज जपा नेक्स्ट सेशन लेके आया तो अडली 21st पार्ट लेके आया जिस विच अपा नेक्स 25 कोशन करांगे दिखो आज में तो हनु करवावांगी पंजाव ग पार्ट वीडियो नहीं देखी है जड़े अप डेली सेशन देख देने लास्ट वाली वीडियो जड़े टेस्ट सेरीज सीगा मैं 500 कोशना विच्चों मिक्स अप करके 30 कोशना दा टेस्ट लेके बनाके दन तन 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 देखी है अपां मतलब किता सीगा कल ठीक है लाइब टेस्ट ते आज अपां करन जा रहे हैं नेक्स्ट वाली कोशन 25 कोशन ते गाइस प्लीज लास्ट वाली वीडियो नू जरूर देख लोओ ता डेली के अनलाइज ही है कि तुसी किन्ना पड़ दियो ठीक है तो तुसी किन्ने अपना स्कोर दस देवो ठीक है देखो त्याज अपां करांगे 22nd पार्ट 22nd पार्ट विच अपां देखो जिन्ने भी सा डियान वाले एक्जाम्स ने लाइक PSPCL, PPSC, PSSV, FCI, SSC, स्टेट लेवल दे कैलो, सेंटर लेवल दे कैलो, किसे भी तरहां दे एक्जाम्स नहीं ज जॉडे ने बहुत ही इंपोर्टन एपन वाला है ज्यादा तो जादा शियर करदो ठीक है जिन्ने स्टुदेनने आले डेली जौंदे, लाइव क्लस से लंदे ने तुसे त्यायन पढ़ना स्टार्ट करदो, स्टडी त्यार म deportना स्टार्ट करदो जिकर तो तो इस चांदी गाइस प्लेइलिस्ट ते जाके बन वाइवन फॉल्डर चेक कर लेने कंप्यूटर मिल जाएगा तो उस विच तो ही अपना जड़ा मतलब वन वाइवन डेली वीडियो देख सकते हो देन साथे लेटी कॉर्स्पोंडिंग चल रही है ने वीडियो पीसपीसील दे नाम दा ए है डिफाइन हाओ वन इंटरनेट कॉनेक्टर कंप्यूटर कैन कंटेक्ट अनदर टु एक्सचेंज कंफिगर कंफिरमेशन कंफिरमेशन मेसीज मतलब तुस इसनो केड़े वर्ड ना डिफाइन करोगे जिस विच की है कि इंटरक्नेक्टर कंप्यूटर हुन देने कंटेक अपना कंफिरमेशन मेसीज नूँ जा अपना डाटा नूँ की कर पान देने एक्सचेंज कर पान देने ठीक है गाईस तेदस वेदा सही आंसर की हो सकता है चलो मैं दस दिन दी है इस गुर्एक टांसर इज सी आपशन ट्रानस्मिशन कंट्रोल प्रोटोकोल टी सी पी ठीक है टी सी पी जी मैं था अनू पता है कि टी सी पी जी जड़ा प्रोटोकोल हैगा इसा अडेली किसले यूज किते रहने है Communication दे लएई है ना किस दे लए Quebec communication दे लएई next question जलते हैं guys documents of the bet that are transported over the internet are called जड़े documents documents of the web that are transported जड़े सब्सक्ताइब आपा transport और जड़ next question चल देए internet explorer and safari are example of इंटरनेट एक्स्प्लोरर ते एक सफारी जड़े ने किसदे एक्जाम्पल्स ने दसों मेंनों कमेंट करके बहुत इसी कोशन आपा लास्ट ओली वीडियो वीच वी किता है ओप्शनिकर्करस वीच मधद कर देने जो अपां इंटरनेयटनास ख़कें इंटरनेट असेस कर सएयने Local तानु पता ही है कि अपां किस तरह दे ब्राउजर यूज करते हैं explorer ठीक है then chrome, opera mini मतलब mobile वीच भी हुदेने आपा mobile वीच, cell phone वीच भी अपा यूज करते हैं ठीक है, browsers next question चल दें guys हरे question दे 5-5 option इते हैं तुछ त्यानल पढ़ने है statement and then comment भी त्यानल करना है hash is a numerical identification and logical address that is assigned to device participating in a computer network सबज आगे question? देखो की लिख्या होया है एक numerical identification क्या सक्दियां मतलब की numerical identification जा logical address क्या सक्दियां आपा असाइन किता है किसनू devices नू है किसते computer network अगर आपा देखो हरे computer network दा जुनीक identification उन्दी है इस तो तो अन्दाजा लग जाना चाहिए त इस दा answer की होना चाहिए आपा देखो इस इंटरनेट प्रोटोकोल अड्रेस IP अड्रेस सब दर जुनीक उन्दाए next question है IP address which varsa किलें विट सुनेंडेंगे ठीक है Maryland 2014 IPv4 विच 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 वी दसो किलेंडेंगे IPv6 विच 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 मिच विच नेक्शन कोर्षन है ADSL, SDSL, HDSL and BDSL are examples of different types of dash कुछ टार्म्स दितियां हुई या ने तो तुसे दसना है कि किस तरानिया एक्जाम्पल्स ने लिडियां कि डिफरेंट टाइप्स किस दे विचानेंगें, किस चेने विचानेंगें हजी, ते इस दा सही आंसर कीगें Yes, is the correct answer is A option Digital subscriber line DSL इसनो DSL दे नाम तो भी जाने जानदे है, ते साब की ने डिफरेंट टाइप्स ने, किस दे DSL दे तो तुसे कोशिश करो कि ASDL, SDSL, HDSL, BDSL दे मिनो full form लिख के दो DSL, that is stand for digital subscriber line, ते वाक्या डा, A, S, H, B है ना, इस दे मिनो full form लिख के दो ठीक है, कुछ कोशन से पहले repeat हो चुपके ने, जिस विच मैं A, D, S, L करवाया होया है, ता नो B, DSL भी करवाया होया है DSL औ HDSL दे तुसी खुद मिनों दो, कोमेंट करके चल दे, next question दे Dash is the process that transforms data such as voice, text, graphics, audio and video into digital form हांजी, देखो इस विच की क्या होया है कि उस process नो अपा की क्या दमांगे, जिस विच आपा की करदे हैं गाईस की करदे हैं ट्रांस्फर करदे हैं, ट्रांस्फर करदे हैं कि इस data नो जड़ा किसे भी तरहांदा data हो सकता है वाला एक कोई voice हो सकता है, कोई text हो सकता है, कोई graphics, कोई audio, कोई video है ना इस नो की करदे हैं दे, digital form बीच कनवर्ट है ना इस दरहांदे जो परसाइस नो कहा दे हैं अपाँ digitization B option is the correct answer, digitization next question चल दे है, Microsoft Assess and MySQL are examples of Dash 5 option दित्ते ने, सही answer देंदी कोशिश करो, तिस दे सही answer की हो सकता है B option, database management system database management system दे, केड़े केड़े examples ने MS Assess ते MySQL, ठीक है MySQL दी full form की हुन दी है MySQL stand for Structural Curie Language Structural Curie Language, ठीक है next question दे चल दे है a dash और data files is a collection of related records 5 option दित्ते ने, सही answer देंदी कोशिश करो तिस दे सही answer की हो सकता है D option, table ठीक है केंदे की collection of related record की हो सकती है किस दे collection कहा सकती है आपसनू table नू कहा दिन दिया ठीक है tables and data file is a collection of related record ठीक है, table की में बंदा था नू पता ये सब नू ठीक है next question है the dash is the central part of operating system that consists of instructions that control the actions of operating system used the most frequently बहुत easy question है मतलब operating system दे वारे तुसे सब ने सुनिया होएगा ठीक है जी operating system की होंदा है दस्नों मिनों थोड़ी जे डैफिनेशन लिख के दस्नों की होंदा operating system तो operating system system software है जा application software है आफी दस्नों काफी बार करवा चुकी है ठीक है तो operating system की होंदा है guys जड़ा की interface होंदा है किस की से देवीच hardware देवीच एंड यूजर देविच कि मतलब आपाँ डिवाइस जड़ा साथा मशीन है उसनल आपाँ कम्निकेट किद्धा कर सकते हैं ते इस इंटरफेस दे थू ही कर सकते हैं अपरेटिंग सिस्टम दे थू ठीक है इस इस एक प्रेटिंग सिस्टम दे था आपाँ किस थू रोल अपना अदा कर दा है अपना किस भी उप्रीटिंग स्टम कर सकते हैं ते आपाँ कोई ने एक इसम्मज सकते हैं ते देखो नेक्स कोशन है एक डाटावेस काल दी डैश, स्टोर्स, कन्फिग्रेशन इन्फोर्मेशन अवाउट इंस्टॉल, पैरिफल्स, एंड सोफ्ट्वियर मतलब एक इद्दादा डाटावेस जिसनों आपा की कमाँगे जिस विच अपा की स्टोर करके रख देया कन्फिग्रेशन इन्फोर्मेशन अवाउट कादे वारे जड़े अपा इंस्टॉल किते हुन देने सोफ्ट्वियर ज़े पैरिफल्स, डिवाईज जड़े टैश किते हुन देने ठीक है ते इसदा सही अंसर की है C option that is called registry next question चल देया which of the following topologies has the highest reliability बहुत वार कोशन कर लिया हुया है ठीक है ते इसदा सही अंसर देने कोशिश करो D option is the correct answer mesh topology ठीक है इसदा सब तो ज़ादा highest reliability हुन दी है ठीक है ते topologies की हुन दी है आपस भी चड़े computers network की हुन देने connected हुन देन उसनों मिला की बन जन्दी एक topology बन जन्दी है देखो in the mesh topology each computer is connected to the other with a separate physical link in a network मतलब mesh topology विचे की हुन दे each computer जड़े हुन देने connected हुन देने किस देनाल with other separate physical link लिया नाल it is most reliable topology as a network does not get down in case one node is failed star topology विचे की हुन देने एक center computer देनाल काफी जारे computer जड़े ने connected हुन देने ठीक है लेकिन mesh topology विचे की हुन दे गाईज इस विचे काफी computer जड़े हुन देने अपस विचे की हुन देने connected हुन देने ते reliable ने इसनों क्या गया है highest reliability क्यों कही गई है अगर किसे भी computer विच कुछ effect आयंदा है कुछ fault आयंदा है कोई computer failed हो जणदा है node है ना ते किसे वाक्की वाले जड़े computational connector ने उना विच कोई भी effect नहीं पहेगा does not get down ठीक है in case of the nodes is failed ठीक है एक गाल समझ आने चाहिए इसनों क्या गया है कि highest reliability next question दे चल देया बिच अमंग दी following term we used for unauthorized copying of software to be used for personal gain instead of personal backups अपा किस तरह दी term यूज करांगे जिस विच की हुंदा है कि unauthorized copying of software to be used for personal gain मल अन्थराइज चड़े की करलां देने साठी copy करलां देने किसनों softwares नू कादल ही अपने personal gain लई ठीक है ठीक है ते personal gain अपने personal profit लई है न ते सही answer किये गाइस software privacy software piracy software piracy is the illegal copying distribution and use of the software देखो किन्य तरह दे साठे computer जड़े हुंदे ने software ने कोई operating system ने जड़े piracy है न कि जी में ता नू पता ही है अगर अपना एक software लेना होवे थे उसदा price 5000 तो लेके 10,000 मतलब highest price काफी ज़्यादा हो सकता है लेकिन piracy काफी copy उसदे कित्ते होए ने लेकिन लेकिन एक इक इल्लीगल वर्क है नहीं करना चाहिए दाना इसनो यूज ओफ दी software जड़े आपां कर दे सारे पारिस ही हो सकते ने देखो ते नेक्स्ट कोशन चलते हैं अवेडिक कोट can spot how much different representation of characters अवेडिक दी पहले दा मैंनो full form लिखे दासो E, B, D, I, C मतलब अवेडिक नू अपां किदा लिख सकते हैं इस दी full form की लिख सकते हैं इस दी full form लिखे दासो secondly दासो कि how much different representation of the character अगर इसनो अपां represent करना होवे ते किन्ने characters नाल की कर सकते हैं represent कर सकते हैं ते जा सही answer है ए ओप्शन 256 characters नाल ते गाईस full form लिखे इन्नों कमेंट करके जल्दी तो जल्दी दसो देखो जे नहीं पता full form देख लो E, B, D, C stands for extended binary code decimal interchange code Vedix is a 8-bit code with 256 different representation of characters it is mainly used in mainframe computers इसनो mainly किस विच यूज किता जन्दा है mainframe computer विच तेस्दी full form पता चले गई होगी सबनू extended binary code decimal interchange code तेस्दी विच किन्ने character represent कर देने 256 तेस्दी कोशन काफी वार पुच्छे जन्देने next question है the main web page of a website is also known as जिटा main web page हुंदा है किस website उसनों अपा की कह सक दिया ठीक है is also known as B option is the correct answer home page ठीक है इसनों कहा दिन दिया home page home page is the main page और introductory page of a website typically serving a table of content for this site काफी बार सम्झा जुकिए है जदो अपा internet यूज कर दिया है सब तो पहले एक home page खोल दा ठीक है website दा home page home page थे क्यूंदा है content अपा मतलब एक table फों भी चुन देने के अपा किस किस तरह दे content अपा देख सक दिया है ना ते चल दिया next question थे what is hyperlink? hyperlink की उन्दा है बहुत easy question है ते आनाल पढ़ लो वो statement देन में नू answer दो yes it is a text or image that you can click on to jump to a new document जाँ page मतलब एक इद्धाना लिंक होंदा है जिस्ते आपा click करिए ते आपा jump करके किते चल जान देया किसे new page थे जा new document थे ठीक है तुसे देखियो हैगा जो आपा internet यूज़ कर देया एक highlighter मतलब एक अंडल आइज जा इद्धा लिंक जा होंदा है ठीक है इसनों कहा जिन देया hyperlink एक पेजी connectivity किसे दूसरे पेज नाल जदो हो जन्दी इसनों कहा जिन देया hyperlink ठीक है देखो ए hyperlink और simply link is a reference to data that the reader can directly follow either by clicking tapping however hyperlink are found in nearly all v-page allowing user to click their way from page to page hyperlink नों आपा simply link कहा सकतेया जिक reference देया जिसवी data की देया मतलब उस data नों आपा कुछ भी जड़ा है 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 उसन आपा की कर देया क्लिक कर देयां जड़ा कर देयां जुसते अंटर मतलब करस रक्के अंटर कर देयां ते की हो जन्द है आटमेटली दूसरे पेस्ते की हो जन्द है जंप जन्द है ठीक है next question चल देयां what is a technique used to gain unauthorized assist to computers where why intruder sends message to a computer with an address indicating that the message coming from a trusted host काफी बार कर चुक किया इंदाने कोशन ते आनल देख लो देना अंसर तो इसे क्रेक्ट आंसर इस आई-पी स्पूफिंग देखो एक इद्धानी टेक्नीक जिसनों आपां किसली यूज कर देया है यूज तो गें अनथ्राई जैज तू कम्प्यूटर बियर इंट्यूडर सेंडे मैसेज तू कम्प्यूटर वी एडर्स इंडिकेटिंग डैट मैसेज गांविंग फों टेसर होस्त मतलब आपां किस कई बार इदा देख देया कि साड़े कंप्यूटर थे की हुंदे ने सकता है है कि हो सकता है फिर्फ फिर इंडिकेट हुं देने कि जिमें लगशा है कि जिडि़े अड्रेस मेसेज आरे नैंगर एक ट्रस्टेड होस्ट मतलब किатив तुश्हे देखते हैं कि किनु quickest किमिशी अपका सv पर सकते हैंत니까 लगदा है कि जिवें एक औरीजनल साइट तो आये हुंदेने लेकिनों गाइस नहीं हुंदा उसाब फेक हुंदा है ठीक है ते इसनों क्या सकते हैं कि असानों यूज नहीं करना चाहिए अद्धाने कोई मैसेज बगारा उपन नहीं करने चाहिए ना कोई परसनल डिटेल शेल करने चाहिए सानों किसे भी इद्धाना क्योंकि बैंक वाले कदीव इद्धान कुछ डाटा नहीं मंग दी देखो स्पुफिंग क्यों दिया है इस टाइप प्सकैम वियर एन इंटुडर्स एंटुडर्स हैकर्स क्या दिया है अटेंट्स तो गें आन अध्राइस तो यूजर सिस्टम इन्फोमेशन वायर प्रेटेंडिंग तो वी दी यूजर दी में परपस इस तो टूजर इंट इस तो टूजर दी यूजर करें अपना रिलीज कर देवे रिलाइजिंग दी सेंस्टिव इन्फोमेशन उसनों रिलाइस कर देड़ें तो सोचो कि नहीं है सची दा लिंक है नहीं सब्सक्राइब इंट्ड़ने मैसेज आनेंगे तो अनू कि यह नहीं तो लगें कि नहीं स किसे तुसी काफी बार देखें होनगे ते अविजर किन नहीं करना है ऑगर तोन इजर कुछ लगदा है तो सिलल्याज कि बरिफाई करनें बेंक जाके रिक तो से किसे भी तरहां पतलब हैटिय करणको सब्सक्राइम चाथा किसे भी तरहों कोई मैसज आसकता है इससनों च depends तरह जांच पड़ ताल करके अपनी फिर उस्तों मैसेज नू मतलब दैन उसदर रप्लाई करना चाहिए यहाँ ही नी तुसी अपनी पर्सनल इंफोर्मेशन नू शेयर करो ठीक है पोट्रेट एंड लैंड्सकेप आर लैंड्सकेप ते पोट्रेट की हुंदा है की हुंदा है दस्वों मैंनू बहुत इजी कोश्चेन है जैकर MS Word MS Excel अपा यूज़ कर देयां ठीक है देखो जी मैं अपा की कर रहे हैं इस टाइम वीडियो देख रहे हैं ठीक है ते आ कीडा मोड हो सकता है दस्वों मैंनू आए लैंड्सकेप मोड ठीक है जदो अपा मोवाईल नू इदना थोड़ा जा कर दमांगे सिद्धा फड़ांगे उन्नू कहा दे अपह मुझोनदेशन इस्नू कहान देन हैं पेस ओरेंटेशन थे अपाँ चिनना भी डाटा अपाँ लिख दे या है इस नू कहान देए पोट्रेट ज जिसदे कि हुँन vigth का टून दी है लैं्थ जादा उन डिया वर्ट जिशदे चोडाई जादा हुन दी हुनि उसनू नेक्सक्कषण चल्डेयां देखो पहले थोड़े ठीक्स्रिप्शनी लिखिया है ANY अगुरण बें पटामृ ते रेक्टेंगुलर पचल्टा नीजिली पहलें प Dustyестombja कine बेंटी की जिडीन की फीररा स्वरिफ्लीटेसों network is provided by मतलब internet अपां sus कर दिया ठीक है उसते जड़े digital data transmit उनदा है जड़े wires ते ठीक है ते उसते network केड़े network ते प्रोड़े हुनदा है wire of local telephone networks is provided भाये केड़े network ते प्रोड़े मतलब कैं ना मतलब है कि जो वी अपां data जड़ा transmit कर देया, कि दे या, इंटरनेट दे, ठीक है, ते digital form भी चुन दे सारा, ते इस नो अपन कि दे थू कर सकते ते या, डिजिटल सब्स्क्राइवर लाइन, DSL कहा दिन दे, जिसनो कहा दिन दे, DSL जिनना भी सादव लोकल टेलीफोन ते नेटवर्क ते जड़ाप आप प्ड़ाटा परवाइड हुन्दा है ते की हुन्दा है सारा डिजिटल सब्सक्राइवर लाइन, ठीक है? ते याद रखना है किसली किर्ता जान्दा जूज प्रिक इन्टा जान्दा है किसली किर्टा जान्दा है लोकल तेलीफोन नेटवर्क ते Digital Subscriber Line is a called DSL is a family of telephone is Sorry, Technologies that are used to transmit digital data over telephone lines Next question चल दिया Which of the following network device is also called a concentrator कंसंट्रेटर अपा किस तरह दे नेटवर्ट डिवाईज नू कहा दिन दियां तिस दा सही अंसर है हब ठीक है अपा कोशन पहले भी कर चुकियां काफी बार एह हब इजे कंटेंड सेब्रल पोर्स ओफ कोनेक्टिंग मल्टीपल कंप्यूटर तू फोर्म में समाल नेटवर्क इजे सिंपल हविस काल कंसंट्रेटर मतलो की हब नू अपा कह सक दियां जिस विच सेब्रल पोर्स ओंदेने ते कुनेक्टेड की हुंदा है मल्टीपल कंप्यूटर फोर्म ठीक है एक समाल नेटवर्क बन जन्दा है जिसनों पा कहा दिन दियां कंसंट्रेटर नेक्स कोशन है बट टाइप ओफ बब टेकनोलोजी क्रेट्स अन ओनलाइन कम्यूटी विएर प्यूपल कैन मेक स्टेटमेंट्स अन अधर्स कैन रीड और रिस्पॉंद तू दोस स्टेटमेंट्स बल्ब एक इद्दान उस टाइप नोपा की कैन मांगे जिस स्वीच की कर देने पिपल्स एक ओनलाइन कम्यूटी की कर देने क्रेट कर देने ते पिपल्स अपनी मतलब किसे भी तरह स्टेटमेंट्स नो रीड कर सकतेने रिस्पॉंद कर सकतेने ठीक है कोई भी जिकर तो से देख्यों एक जर्नल है ना इक इत्दानी अपना साइटां यूज कर देने ते उसनों की कहा दिन दे गाईस इस काल्ड ब्लॉग ठीक है ब्लॉग भी ब्लॉग अपना क्रेट कर देयां जिस विच अपना किसे भी तरह ना कोमेंट कर सकते हैं किसे भी तरह हाँ मैसीज कर सकते हैं खाड़ील्ही भण हां था है और पनले बंआ पने लीब नंध यूज मिच अपना कमीटी त्यार कर दियां ओनलाइं ऐस सरवीच की कर सकते हैं इंड़ीजन द्वारा भी बना जा सकती है ब्लॉग जा समॉल ग्रूप द्वारा भी न एक तरहाना की उन्द है एक रैगलर अपडेट उन्द है ठीक है एक वैब साइड पेज कहा सकते हैं जिस वे अरेगलर यह पांकी कर दिंद है कंवर्शेशन कर दियां मतला कंविकेट कर दियां ठीक है एक इनफॉर्मल लैंग्विज क्या सकते हैं देखो नेक्स कोशनी चलते हैं कंविटर यूज दे डैश नंबर सिस्टम तो स्टोर डाटा एंड परफॉर्म कैलकुलेशन फाइव ओप्शन दित्ते ने सही अंसर की हो सकता है binary computer अब की उस करदा है binary number system ठीक है किसनो store कर ली data नो store कर ली ते perform कर ली calculations नो binary is number ठीक है binary number याद रखने है next question चलते है dash is the process of carrying out commands उस process नो पा की करवांगे जिस विच carrying out उन दी है की commands किसनो क्या दमांगे executing execution ना मतलब समझ दियो सब next question चलते है invert when you indent a paragraph you dash मतलब ज़द तुसी किसे paragraph नो की करना है indent करना है ते तुसी की करोगे ते ते ज़ए सही अनसर है push the text in the respect to the margin indent set करना है तो तुसी की करोगे push पुछ करोगे तेक्स नो respect to the margin ठीक है next question चलते है which of the following ये used by browser to connect to the location of the internet resources resources अपां स्विच्चों की यूज करांगे जिस्विच्च जड़ा साड़ा browser to connect to the location of the internet resources नाल मतलब internet resources नाल साड़ा की हो जवे browser connect हो जवे ठीक है पर्टिकुलर लोकेशन उसनो कहा देंदे है URL uniform resource locator ठीक है एक पर्टिकुलर सुनदे है किसे साइट दा जी में तुसे देख्यों हैगा http colon slash www.gillsmentor ठीक है अब gillsmentor.com तो सारा की आजन्द है गाईस सारा आजन्द साड़ा देतों .com इसनो कहा देंदे है URL ठीक है साइट ते तुसे देख्यों हैगा इतना साइट जो आपा सैस करदे है इंटरनेट सैस करदे है सत्तों पहला अड्रेस बार्थे की हुंद है URL हुंदा शो हर एक साइट दा अपना-अपना मतलब सारे आँदा अड्रेस हुंद है ठीक है dash is the process of dividing the disk into track and sectors उस पर सैस नोपा की कवांगे जिस विच डिवाइड करदे है आपा डिस्क नो track and sector देवीच ति उस नोपा की कहा दिन दे है guess करो formatting ठीक है B option is the second option is the correct answer ठीक है साढ़े जडे नियाज 525 questions 55 questions complete होगे नियाज तक ठीक है आपा 22 parts are complete किता है जिस विच अपा next 25 questions किते निया आज दा session साढ़ा इथे ही कतम हुंदा है आज आपा मतलब जडे निया questions जिन्ने भी किते निया कुछ questions ते इद्धा देने एक दो questions इद्धा रपीट हो जान्देने जिस विच जडे कि अपा पहले वाली session विच भी किते हुंदेने इस दा मतलब हुंदा है कि very important question है कदी भी आ सकते ने ठीक है ते अपा questions जडे लेने सारे कितो लेने previous question वेपरां विचो लेने उमीद कर दे हैं कि जिन्ने भी आनवाले exam से लेना ले बहुत helpful होंगे आनवाले paper ले ठीक है ते गाइस दुसी नाल नाल अपनी त्यारी करना start कर दो basic question दी भी ठीक है हूं ते अपा daily app level लेवल ते जावांगे क्योंकि basic साथा cover हो चुक्किया जिना student ने last वाले basic videos नहीं देखिया basic video देखन देले प्ले लिस्ट ते जाओ जड़े ते नवे वान तुसी सारी video देख सकते हो basic दियांस ठीक है MS Word, Excel, Computer जिनने भी basic करवाईगा नियांस तक देन अप सादे टी class चल दी है corresponding छे वज़े daily class हुन दी है वीडियो skip नहीं करनी है कदी भी ठीक है अगर बाइचांस कदी हो जन्द है कि तुसी लाइव सेशन नहीं देख पान दियो तुसे जदो offline कर दिन दिया है इसनो ठीक है आइम offline शेयर कर दिन दिया देन तुसे डाउलोड करके देख सकते हो जाँ सिंप्ली भी देख सकते हो ठीक है ति अपने जिनने भी फ्रेंड्स ने तोड़ी contact वीच जिनने भी फ्रेंड्स ने लिस्ट वीच ठीक है इस नाल की होएगा काई जिनने स्टूड़न्ट त्यारी कर रहे नहीं हो ना ताके वीडियो स्पॉंच जानेगी हैं ते मेंनों कमेंट करके जरूर दूसो तो अन्नू सेशन कीमें देलग देने ताड़ी त्यारी हो रही है जा नहीं हो रही है कोई प्रॉब्लम था नहीं आ कोई डाउट था नहीं है ता हनू इधा है अपां फिर तो 10 जदो पार्ट सादे कम्प्लीट हो जानेगे अपां फिर की करांगे 2-50 कोश्च जदो सादे कम्प्लीट हो जान देने जी मैं तो हनू मैं पता है कि आप नाईन जा 10 पार्ट पहले किते सीगे एक टेस्ट सीरीज रख्या सिगे लाइव, भी अपना टूट्वेंटी को पार्ट जो तो कम्प्लीट किते सिगे, लास्ट डे फिर तो आपा टेस्ट लिया, भी तो आपने तरफ तो अपने तरफ तो 100% आपा आइफट करना है, साड़ा वेपर क्लियर किदा नहीं हुन्दा आपा देख लाइना ठीक है ते देखो कमेंट करके जरूर दसना है शेर जाला तो जाला करना है ठीक है ते कमेंट करके तुसी दसना है कोई डाउट था नहीं है अगर किसे कोशन वीच डाउट था तो तुसी बेजी जिक पुछ सकते हो ठीक है ते कोई भी तानु डाउट लगदा किसे भी स्टेटमेंट विच ओवी तुसी पुछना है ठीक है ते चल दें गाईज हुन गुड इवनिंग नेक्स्ट वाले सेशन चामांगे नेक्स्ट वाली कोशन से लेके तद तक जादो जादा शेयर कर दो ठीक है ते कोमेंट करके जर अनु झादा ड 25 उन confess लेकी ते कोमेंट कर दो द Entonces कोई भी स्टेटमें कोई दे लेके पूस है अ कर दोमावल प्लोग्ड़ का दोग्ड़ से अ रूальной है ूच्ड़ मैंड़िर विद्मेंट मैं आटया है याविरो तोलग भी छाषय स्टेब